Hello friends, welcome from dream fantasy and आज हम एक्सप्लेन करेंगे Manager Mode की Team कैसे बनाएं, ठीक है ना। ओनली Team कैसे बनाएं, बाकी Manager Mode क्या होता है, कैसे इसका यूज़ करना है, ये सारी चीज़ें मैं पहले ही आपके लिए बता चुका हूँ, ठीक है ना। तो Manager Mode आपकी आईडी में यहाँ शो कर रहा है, नीचे स्लाइड में आप देखेंगे। जब आप Team बना के Team पुट कर देंगे कॉन्टेस्ट में, तब आपकी Manager Mode में टॉप पे आ जाएगा, ठीक है ना। तो Manager Mode के बारे में सारी टर्म कंडीशन बता चुके हैं एंड ये ड्रीम सेल के बारे में भी सारी कंडीशनें बता चुके हैं, ठीक है ना। तो चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया है एंड नोटिफिकेशन ऑन नहीं करा है, क्योंकि Dream 11 का कैश बोनस ऑफर आ सकता है IPL के लिए, तो बिल्कुल ज़रूर जुड़ जाएं चैनल से एंड अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, ठीक है। तो इसके लिए हम लोग, अ, तीन टिप्स एंड दो Tricks का यूज़ करेंगे, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ वन, थोड़ी वीडियो लेंथी हो सकती है बट आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे, ठीक है ना। तीन टिप्स क्या होंगी? हमारी पहली टिप्स ये होगी कि इसमें आपको कोई भी मैच को छोड़ना नहीं है, ठीक है ना। कोई भी मैच आपको ड्रॉप नहीं करना है, क्योंकि देखिए आप जानते हैं एक मैच से सबसे लो रेट में 200 से 250 पॉइंट तो मिलते ही हैं। अगर आप किसी कॉन्टेस्ट में 200 से 250 पॉइंट पीछे खिसक जाओगे तो आपके जीतने के चांस बहुत लो हो जाएंगे, ठीक है ना। तो इसमें किसी भी मैच को आपको छोड़ना नहीं है, ठीक है। सेकंड पॉइंट, अगर आप किसी मैच में कई बार ऐसा होता ना कि आप प्ले नहीं कर पाएंगे, आपको लगता है, तो आप पहले से उसमें at least captain and vice captain छोड़, अ, बनाएं ज़रूर। जैसा कि मैं एक एग्जांपल भी देता हूँ, जैसे आज मुंबई एंड गुजरात का मैच है, तो आपको पता है शाम को मैं बिजी रहूँगा या मेरे को शादी में जाना है, कुछ भी बिजी है, तो कम से कम आप, आपको पता है मुंबई का मैच है तो रोहित शर्मा तो प्ले करेगा ही, या गुजरात का मैच है तो शुभमन गिल तो प्ले करेगा ही, या राशिद खान तो प्ले करेगा ही, तो कम से कम उनको लेके आप कैप्टन वाइस कैप्टन बना के छोड़ दें, ठीक है। तो आपका कैप्टन वाइस कैप्टन का जो डबल का पॉइंट का मार्जिन है वो आप ज़रूर मिलेगा आपको फ़ायदा, ठीक है ना। तो ये चीज़ आपको ज़रूर करना है। एंड थर्ड चीज़ जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो चीज़ ये है कि देखिए आपके लिए 300 ट्रांसफ़र्स दिए गए हैं एंड 14 बूस्टर्स दिए गए हैं, तो आपके लास्ट मैच तक कम से कम ये सारी चीज़ों का इस्तेमाल होना चाहिए। 14 के 14 बूस्टर्स यूज़ होना चाहिए एंड पूरे ट्रांसफ़र्स यूज़ होना चाहिए। ये नहीं रख के आप को कुछ रिटर्न नहीं मिलेगा, तो पूरा इस्तेमाल करना है फुल स्ट्रेटजी के साथ, ठीक है ना। अब 14 बूस्टर्स कैसे यूज़ करना है, अ, बूस्टर्स के लिए कुछ लोग पूछ रहे हैं, तो उसके लिए एक स्pe-, स्पेसिफिक वीडियो बनेगी जब मैच चालू हो जाएंगे कि कौन से बूस्टर्स कहाँ इस्तेमाल करना है, ठीक है ना। उससे आप बेफिक्र हो जाइए, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है ना। तो बस आप चैनल से जुड़े रहिए तो आपके लिए फुल इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी, ठीक है ना। अब बचती हैं दो Tricks, तो उन Tricks को लगा के अब हम लोग डायरेक्ट Team बनाते हैं, ठीक है। अ, आपको पता है कि Manager Mode में क्या क्या टर्म कंडीशन है, जो चौदह हम लोग चार ट्रांसफर्स यूज़ कर रहे हैं वो कैसे कर रहे हैं वो सब पता है आपके लिए, ठीक है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके लिए ये इंटरफेस शो करेगा, ठीक है। इसमें शेड्यूल शो कर रहा है, तो अब मैं बताता हूँ कि अभी अपन जो मैंने करंट Team बनाई है वो कैसी है। ये पहला मैच है अपना जो कि है C S K and R C B का, और जो 300 ट्रांसफर्स हुए हैं वो सेकंड मैच से लागू होना है। तो अपन पहले मैच में Team आप बना लीजिएगा एंड कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लीजिए पहले से, ठीक है। हाँ, एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, दो टाइप के कॉन्टेस्ट है, एक चैंपियंस कॉन्टेस्ट है, एक वीकली कॉन्टेस्ट है। तो ये चैंपियंस कॉन्टेस्ट है, नॉट अ वीकली, ठीक है। मैं क्लियर कट कर देता हूँ।
इसमें हम लोगों ने जो पहली Team बनाई है, अगर आप नोटिस करेंगे, देखिए ये सात चार की Team है, Virat Kohli, Faf du Plessis, Glenn Maxwell और मोहम्मद सिराज। चार आरसीबी से हैं और सात सीएसके से हैं। सात चार की Team बनाई है, क्लियर कट। ये चीज़ क्यों मैं बता रहा हूँ, पहले आप देख लीजिए सात चार की Team है क्यों है, अब मैं बताता हूँ। अब यहाँ से हमारी Tricks स्टार्ट होती है। जो भी आपको मैच प्ले करना है, जो भी मैच प्ले करो, ठीक है, इन कॉन्टेस्ट में आपको कम से कम चार से पाँच मैचेस या छः मैचेस आगे के मैचेस देख के ही आपको उसमें प्लेयर्स फाइंड करना है, ठीक है। थोड़ा सा वीडियो लेंथ होगी, थोड़ा अलर्ट रह के, कई बार डबल टाइम भी देखना पड़ेगी, बट अलर्ट मोड में, ठीक है। देखिए हमें पता है कि हम एक मैच में चार ट्रांसफर्स यूज़ कर सकते। अब हम लोग आरसीबी के प्लेयर्स चार लिए, ठीक है, यहाँ से यहाँ से चार आरसीबी के प्लेयर हैं, यहाँ से सात सीएसके के प्लेयर हैं। अब हमारा जब नेक्स्ट मैच होगा तो हम लोग नेक्स्ट मैच में इस आरसीबी के प्लेयर्स को रिमूव नहीं करेंगे, एक भी प्लेयर से छेड़छाड़ नहीं करेंगे, ठीक है ना। हम लोग सीधे सीधे सीएसके के प्लेयर्स को हटा देंगे सात में से, फिर क्योंकि चार ही ट्रांसफर्स यूज़ करना, तो हम तीन प्लेयर्स लेंगे इसके पंजाब के एंड एक प्लेयर्स लेंगे दिल्ली का। चार ही तो कर सकते हैं ना एक दिन में ट्रांसफर्स, तो चार में से हम लोगों ने ले लिए। अब जब हमारा थर्ड मैच होगा, अब हमारे पास कितने ऑप्शन बचे हैं, अब हमारे पास बचे हैं, यहाँ से देखिए चार यहाँ बुक हो गए, तीन यहाँ बुक हो गए, सात बुक हो गए, अब हमारे पास चार ऑप्शन है। तो अब जब नेक्स्ट मैच होगा तो हम लोग तीन जो सीएसके के बच्चे उनको बदलेंगे, एक दिल्ली का बदलेंगे, ना हम आरसीबी के खिलाड़ी से छेड़छाड़ करेंगे, ना इस पंजाब के खिलाड़ी से छेड़छाड़ करेंगे। अब दो इस मैच में लेना है, दो इसमें, वो तो तीन इसके बचे थे, एक ये बचा है तो बदलते रहेंगे, दो इसमें लेंगे, दो इसमें लेंगे, दो इसमें लेंगे, दो इसमें लेंगे, क्यों लेंगे अब देखिए इधर गेम। अब हमारे पास होल्ड में क्या है, तीन है पंजाब के खिलाड़ी, चार है आरसीबी के खिलाड़ी। अब पांच मैच तो ठीक है, पांच मैच तो होना है। अब जरा अच्छा देखिए छठवां मैच कौन सी Team का है, छठवां मैच है आरसीबी का और पंजाब का। अब हमारे पास पहले से चार खिलाड़ी आरसीबी के होल्ड पे हैं एंड तीन खिलाड़ी पंजाब के होल्ड पे हैं। मतलब एक पूरी Team अगर हमने इसमें चार ट्रांसफर्स यूज़ कर लिए कर लिए तो हमारे पास पूरी एक ग्यारह प्लेयर्स की Team खेलेगी, जहां की दूसरे बंदे के पास केवल हर मैच में चार ही खिलाड़ी खेलेंगे। यहाँ आपके पास एक मैच ऐसा होगा हर पाँच मैच के बाद या चार मैच के बाद जो आपकी पूरी ग्यारह की Team प्ले करेगी। सोचिए अगर एक खिलाड़ी गिरी हालत में आपको पचास पॉइंट भी देता है और उस दिन आपका दिन हुआ तो पंद्रह ग्यारह खिलाड़ी आपको पाँच सौ पचास पॉइंट देके जाएंगे। तो जो भी मैच आप प्ले करो, देखिए अब पाँच मैच के बाद ये दोनों प्ले हो गए। अब यहाँ पे एक चीज़ नोटिस करना आप, गुजरात का मैच पांचवा है, ठीक है, एंड वही एक मैच छोड़ के फिर गुजरात का मैच है।
है कि नहीं? तो यहाँ से अगर आप कोई प्लेयर्स होल्ड कर रहे हो, दो खिलाड़ी या तीन खिलाड़ी होल्ड करके चल रहे हो, तो वो तो एक मैच के बाद आपके फिर इस्तेमाल में आएंगे ना। तो ये चीज़ आप देखिए कि आपके कितने मैच के बाद वो खिलाड़ी टीम का फिर से मैच हो रहा है। देखिए अब यहाँ अगर आप गुजरात का ले लीजिए दो खिलाड़ी, अगर आपने, या हम तो कह रहे हैं आपने देखिए चार इसके होल्ड पे हैं, तीन इसके होल्ड पे हैं, सात खिलाड़ी होल्ड पे हैं। अगर आप नहीं भी लो, पहले से ही अगर आप चा-, तीन खिलाड़ी गुजरात के लेके चलोगे तो यहाँ आपके पास फिर से तीन खिलाड़ी गुजरात के होल्ड पे होंगे, होंगे कि नहीं होंगे? सात तो यहाँ प्ले कर ही रहे हैं, दो सेकंड, सात खिलाड़ी तो आपके इस मैच में खेल ही रहे हैं, चाहे आप यूज़ करो चाहे नहीं करो। ट्रांसफर्स, ट्रांसफर्स चार बच गए एंड तीन खिलाड़ी यहाँ से ले लिए, वो आपके इस मैच में प्ले कर जाएंगे बिना यूज़ करे। अब आप चाहो तो चार ट्रांसफर्स में इसके खिल-, खिलाड़ी होल्ड पे ले, ले लो, तो सात इस मैच में भी प्ले कर गए, हो गए सात के नहीं हो गए? सात इस मैच में प्ले करे, सात इस मैच में प्ले करे, जहां दूसरे बंदों के तीन तीन खिलाड़ी प्ले करेंगे, आपके सात प्लेयर्स प्ले करेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ आपको कैलकुलेशन लेके चलना है कि किस मैच का कितने टाइम बाद मैच है, ठीक है। जैसे अब आप देखेंगे गुजरात का, अब यहाँ हो गया, अब एक दो तीन चार, अब चार मैच बाद मैच है, तो मतलब बहुत लंबा गैप है। तो ये चीज़ अब, लेकिन यहाँ, यहाँ केवल एक के बाद गैप है, है कि नहीं है? तो ये चीज़ आपको नोटिस करना है कि किस टीम का कितने के बाद मैच है। देखिए जैसे यहाँ, यहाँ मैच है, एक ड्रॉप करा फिर यहाँ मैच है। तो ये चीज़ आपको नोटिस करना है, ना कि तुरंत मोड पे कि अभी आज के मैच की टीम बनाओ, कल की कल से देखी जाए, ये नहीं। आप इसमें पाँच से छः मैच पे नज़र रखो कि अगला मैच किसका होगा, अगला मैच किसका होगा, हम किन खिलाड़ी को रिजर्व करके रख सकते, किसको ड्रॉप करके रख सकते। फॉर एग्जाम्पल मैं डायरेक्ट इसको प्रैक्टिकल वे में दिखाता हूँ। देखिए ये हो गया थ्योरेटिकल वे, अब मैं प्रैक्टिकल बताता हूँ। ये हमने सात चार की टीम बनाई थी, सात हमारे थे सी एस के के, ठीक थे, एंड चार थे आर सी बी के, ठीक है। अब देखिए वो था पहला मैच, पहले मैच में हमारे सात से लेके चले थे हम लोग, सारे प्लेयर्स अलग-अलग थे, जिसमें सात हमारे थे, अ, आरसीबी के, सात सीएसके के और चार आरसीबी के, ठीक है। अब जरा ये देखिए, ये हमारा सेकंड मैच था। अब सेकंड मैच में अगर आप देखें तो सेकंड मैच में क्या बदला हमारा, दो सेकंड देखिए, केवल हमने यहाँ पंजाब का खिलाड़ी ले लिया एंड दिल्ली का। कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर बदलना। देखिए अगर आप नोटिस करें तो मैंने कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर बदला। देखिए दिल्ली का एंड पंजाब का, तो यहाँ से हमने फिर खिलाड़ी होल्ड पे लिए, कितने, तीन खिलाड़ी होल्ड पे लिए हम लोगों ने। ये तीन कौन कौन, शिखर धवन है, सैम करन है एंड अक्षदीप सिंह है, ठीक है। अब ये देखिए ये थर्ड राउंड है। अब जब हमारी वो ये वो टीम हैगी जो हमारे लास्ट में बनेगी छठवें मैच की, जिसकी मैंने बोला था कि हमारे खिलाड़ी होल्ड पे होंगे। अब देखिए कितने खिलाड़ी होल्ड पे हमारे, एक दो तीन, चार, पाँच, अक्षदीप सिंह छः और मोहम्मद सिराज सात। ये सात प्लेयर्स हमारे प्ले कर ही रहे हैं, चाहे कुछ हो, आप देख रहे हैं। एंड उसके बाद जो अगला मैच था उसमें हमारा राशिद खान तैयार है, रिद्धिमान शाह तैयार है और मोहित शर्मा तैयार है। तो ये होगी हमारी बेस्ट स्ट्रेटजी कि हमारे पहले से खिलाड़ी होल्ड पे हों। अब इन जो सात खिलाड़ी हैं, इन सात में मैंने एक भी ट्रांसफ़र यूज़ नहीं करा है, सोचो। तो हमने चार ट्रांसफ़र्स भी बचा लिए एंड सात खिलाड़ी के सात खिलाड़ी खेल गए। तो आप समझे मतलब, तो ये लाइव मैंने आपके लिए बताया कि आप किस तरीके की टीम बनेगी, ठीक है। एंड इससे रिलेटेड आपको कुछ भी डाउट हो तो बिल्कुल आप कमेंट सेक्शन में डाल दीजिए, कुछ भी डाउट हो कमेंट सेक्शन में डाल दीजिए। व्हाट्सएप नंबर दिया है तो आपके लिए व्हाट्सएप नंबर दिया है, सब सुविधाएं अवेलेबल हैं आपके लिए, किसी भी तरीके से आप मुझसे सवाल पूछ सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए एंड अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए एंड नोटिफिकेशन जरूर ऑन, ऑन करके रखिए क्योंकि कैश बोनस ऑफर आ सकता है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।